हेलो फ्रेंड्स, आज हम लोग डिस्कस करने वाले हैं Paterno buchi reaction. तो स्टार्ट करते हैं। Carbonyl compound gives cycloaddition on photolysis with alkenes, dienes or alkynes. This addition reaction is known as Paterno Buchi reaction. इसमें जो है carbonyl compound जो होता है उस उसका साइक्लो एडिशन होता है और किसके साथ, एल्कीन और डाइइन, डाइन और एल्काइन के साथ, डबल बॉन्ड के साथ, ट्रिपल बॉन्ड के साथ। This addition reaction is known as, इसको हम Paterno buchi reaction कहते हैं। इसका एग्जाम्पल देख लेते हैं। ये carbonyl compound है, carbonyl compound plus alkene से रिएक्शन करेगा एच न्यू, एच न्यू देने पर इसके बाद ये बॉन्ड जो है, ये बॉन्ड ब्रेक होगा, ये बॉन्ड ब्रेक होगा, यहाँ पे एक रेडिकल फॉर्म होगा, यहाँ पे एक रेडिकल फॉर्म होगा। वैसे ये बॉन्ड भी ब्रेक होगा, यहाँ पे एक रेडिकल फॉर्म होगा, यहाँ पे एक रेडिकल फॉर्म हो गया। देखिए यहाँ पे एक रेडिकल फॉर्म हुआ, यहाँ पे, यहाँ पे भी, यहाँ पे भी। फिर इसके बाद इसका एडिशन हो जाता है, one two di addition, two two cycloaddition reaction होता है, टू टू cycloaddition reaction होता है। ये इससे एक बॉन्ड बनाएगा, ये इसके साथ एक बॉन्ड बनाएगा, ये फॉर्म होगा ऑक्सीटेन। इसको हम ऑक्सीटेन कहते हैं, जो इसको ऑक्सीटेन कहते हैं, ऑक्सीटेन। एक एग्जांपल और देख लेते हैं। Carbonyl compound है, इसका बॉन्ड इधर ब्रेक होगा, एक एक इधर, यहाँ पे एक रेडिकल फॉर्म होगा, यहाँ पे एक रेडिकल फॉर्म होगा, इसका भी एक बॉन्ड ब्रेक होगा, यहाँ पे एक रेडिकल फॉर्म होगा, यहाँ पे एक रेडिकल फॉर्म होगा। इसके बाद इसको जब एच न्यू एनर्जी देंगे तभी रेडिकल फॉर्म होगा। उसके बाद देखते हैं कौन सा रेडिकल जो है स्टेबल है ज़्यादा और कौन सा कम स्टेबल है। तो ऑक्सीजन पे जब लोन पेयर है, ऑक्सीजन पे जब इलेक्ट्रॉन है, फ्री रेडिकल है, तो ऑक्सीजन ज़्यादा इलेक्ट्रोनिगेटिव होता है, इसीलिए ऑक्सीजन पे रेडिकल जो है अनस्टेबल होगा, लेस स्टेबल होगा कंपेरिजन टू ये। यहाँ पे जो है सेकेंडरी है ना, सेकेंडरी केटायन है, सेकेंडरी रेडिकल है, सेकेंडरी रेडिकल जो है इससे मोर स्टेबल होगा। और यहाँ पे प्राइमरी है रेडिकल, यहाँ पे सेकेंडरी रेडिकल है, तो ये लेस स्टेबल होगा, ये मोर स्टेबल होगा। इसके बाद देख लेते हैं जो लेस स्टेबल लेस स्टेबल है वो आपस में कंबाइन करेगा और जो मोर स्टेबल मोर स्टेबल है वो आपस में कंबाइन करेगा। ये इसके साथ बॉन्ड बनाएगा और ये इसके साथ बॉन्ड बनाएगा। ये लेस स्टेबल लेस स्टेबल के साथ, मोर स्टेबल मोर स्टेबल के साथ बॉन्ड बनाएगा, तो ये बनेगा। और एग्जाम्पल देख लेते हैं आगे।
थर्ड वाला देखते हैं, इसमें भी बॉन्ड का ब्रेक होगा, ये बॉन्ड इधर गया, ये बॉन्ड इधर गया, इस पे एक लोन पेयर, इस पे जब एच न्यू एनर्जी देंगे तब ये भी एक बॉन्ड ब्रेक होगा, यहाँ पे एक रेडिकल, यहाँ पे एक रेडिकल। अब देख लेते हैं, यहाँ तो समझ में आ गया ये लेस स्टेबल है, ऑक्सीजन पे जो होगा वो लेस स्टेबल होगा और यहाँ मोर स्टेबल है। इसके बाद यहाँ पे देख लेते हैं, यहाँ पे जो है रेडिकल जो है वो रिजोनेंस में जा रहा है, रिजोनेंस में जा रहा है, इसीलिए ये मोर स्टेबल है और ये जो है लेस स्टेबल है। तो लेस स्टेबल जो है लेस स्टेबल के साथ बॉन्ड बनाएगा, मोर स्टेबल जो है मोर स्टेबल के साथ बॉन्ड बनाएगा। तो ये बनेगा, ये बनेगा आपका, ये जो है ये किसके साथ बॉन्ड बनाएगा, इसके साथ, मोर स्टेबल मोर स्टेबल के साथ, और ऑक्सीजन जो है इसके साथ बॉन्ड बनाएगा। ये बना आपका प्रोडक्ट। फोर्थ देख लेते हैं एक और, जब इसको एच न्यू एनर्जी देंगे तो एक बॉन्ड जो है ब्रेक होगा इसका, यहाँ पे एक रेडिकल फॉर्म हुआ, यहाँ पे एक रेडिकल फॉर्म होगा। फिर इसको भी जब हम एच न्यू एनर्जी देंगे तो एक बॉन्ड ब्रेक होगा, यहाँ पे एक रेडिकल, यहाँ पे एक रेडिकल, ये बना। फिर इसके बाद ये जो है लेस स्टेबल है, ये मोर स्टेबल है, ये चाहे जहाँ कंबाइन हो सकता है क्योंकि दोनों साइड में जो सब्स्टिट्यूएंट लगा है वो सेम है, तो ये बनेगा। लेकिन इसमें जो है रिंग में फोर मेंबर्ड रिंग में जब डबल बॉन्ड होता है, जब फोर मेंबर्ड रिंग में डबल बॉन्ड होता है तो रिंग ब्रेक होता है, रिंग का एक्सपेंशन होता है, तो ये रिएक्शन आगे प्रोसीड होगा। और ये वाला बॉन्ड जो है ऑक्सीजन का बॉन्ड, अगर ये वाला बॉन्ड ऑक्सीजन के साइड आएगा तो डबल बॉन्ड यहाँ पे क्रिएट होगा और जो रे जो ये था रिएजेंट था वही फिर से प्रोड्यूस हो जाएगा। इसीलिए हम ये डबल बॉन्ड जो है ऑक्सीजन का डबल बॉन्ड यहाँ लेके जाएंगे और इसका डबल बॉन्ड यहाँ लेके जाएंगे, तो हमारा ये बनेगा। I hope आपको ये वीडियो समझ में आया हो। प्लीज़ लाइक करिए, शेयर करिए एंड सब्सक्राइब करिए। आप इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। Thank you for watching this video.